है देख नहीं तो फोर्स उन डायेक्ट्रिक्स लैब उसका फॉर्मुला डिदायव हो गया था कैसे निकाला था हमने कैपसिटर की स्टोर्ड एनर्जी निकाली को से डिफ्रेंशियट करके अमें मिला था कि फोर्स न डायेक्ट्रिक स्लैब कितना लगता हो एक कॉंस्टेंट force आया था जो हमेशा capacitor के center की दरफ लग रहा होता है ठीक है ना तो यहाँ पर यह question उसी पर based है आपको बताना है V1 की value अगर यह दो slab का जो combination है यह equilibrium में है ठीक है ठीक है ना तो यहाँ पर दो slabs हैं जिसमें एक side dielectric constant 3 है और एक side dielectric constant 4 है और दोनों को बीच से join किया गया था ठीक है यह partially क्या है capacitors के अंदर है अब obviously यह वाला capacitor इस slab को अपने अंदर खीचना चाहरा होगा और यह वाला capacitor इस slab को अपने अंदर खीचना चाहरा होगा और क्यूंकि दोनों slabs connected हैं तो यह किसी एक direction में ही जा सकती है अब बोला गया है कि अगर C2 capacitor के across 2V0 potential difference है तो बताओ C1 के across कितना potential difference होना चाहिए अगर यह slab का combination equilibrium में है तो obviously हमें क्या करना होगा slab के उपर net force 0 करना होगा तो बताओ ज़रा V1 की value क्या आएगी वो force जो हमें मिल चुका था वो मिला है K-1 V2 into B by 2D ऐसा कुछ force हमें मिल गया था जहां हमें याद रखना था B क्या था? B था dimension of plate perpendicular to direction of motion ठीक ना तो अंदर वाला जो dimension होता है plate का वो हमें लेना होता है अब यहां दिया गया है कि हर plate का area A into B है तो अगर इस plate का ये dimension B है तो into the plane इसका dimension A होगा इसका ये dimension A है तो into the plane इसका dimension क्या होगा? B होगा तो simply हम दोनों तरफ लगने वाले force को equate कर देते हैं ये कुछ इस तरह से हो गया ये 3 और ये 4 है हमारे के मैं बोल देता हूँ यहां पर force लगा होगा कुछ F1 यहां पर लगा होगा कुछ F2 तो क्या हो जाना चाहिए? आप कहा सकते हो F1 equal होना चाहिए F2 equilibrium के लिए लिख देते है value यहां पर आजाएगा 3-1 left वाले के लिए अगर में लिखू into V1 का square into अंदर वाले dimension हो गया A upon 2 into separation between plates D है similarly F2 अगर लिखा जाए तो 4-1 into 2V0 का square क्योंकि 2V not potential dropouts के frost into अंदर वाले dimension इस case में क्या है? B है upon नीचे 2D ठीक नए? यहां से बस हमाई calculate करना है V1 की value तो यहां से देखो क्या क्या है 2D, 2D cancel out हो गया यह 3 बचा यह 12, यह 2 तो 6 V1 की जो value हमें मिल जाएगी यह कितनी मिल जाएगी under root of 6B by A इतना potential drop लगाना पड़ेगा C1 के across अगर slab को equilibrium में रखना है ठीक ना? अगर चलते एक और question कर लेते है अगला question यह है आपको उताना है find the minimum mass of the block so that it can be placed in the pen at equilibrium एक setup दिया गया है जिसमें एक capacitor के अंदर एक dielectric slab लगाई गई है जो की connected है किससे? एक pulley से और उससे एक mass लटा कर आए है ठीक है? हमें बताना है कि equilibrium में maximum mass हम कितना put कर सकते है try करो सब लो separation between plates है D plates का area है A square और plates कैसी है? square plates है तो हर dimension क्या हो गया? A यहाँ पर बस क्या करना है अब आपको equilibrium लाना है यहाँ अगर tension आप T मान लेते हो तो obviously यहाँ पर tension कितना होगा? 2T होगा तो इस small m के लिए अगर free body diagram बनाए तो इस पर नीचे लग रहा होगा small mg और उपर लग रहा होगा 2T equilibrium है तो 2T equal हो जाना चाहिए किसके small mg अब ये slab भी क्या है? equilibrium है अगर slab equilibrium है तो उस पर भी net force 0 होना चाहिए तो capacitor उसके लिए अंदर की तरफ force लगा रहा होगा यहाँ मान सकते है तभी equilibrium में आ सकता है F और यहाँ जो tension है T तो T equal होना चाहिए किसके F के यहनि कि आप कहा सकते हो 2 into F ये equal होना चाहिए mg के यहां से हमें M की value मिल गई है जो मास हमें equilibrium पे लिए पूट करना पड़ेगा वो कितना हो जाएगा वो जाएगा 3 V square A by gd एक Epsilon not रहेगा formula के अंदर यहां पर Epsilon not प्याता है यह थोड़ा अच्छा question है इसमें बोला गया find the time period of oscillation of the slab if it is released as shown तो इस instant पर ऐसी situation में इस slab को release कर दिया गया है तो आपको बताना है कि time period of oscillation क्या होगा बताओ जाएगा यहां पर कोई SHM तो हो नहीं रहा है जो हम formula यूज कर सेगे time period 2.0 root m by k plate की side A है और separation between plates भी कितना है A है यह cube है dielectric जो की side A का है initially dielectric को capacitor के अंदर A by 4 distance अंदर करके release किया गया था तो इसका जो motion होगा कुछ इस तरह का होगा कि slab जब दूसरी side से बहार निकलेगी तब भी exactly ऐसी situation होगी यानि A by 4 अंदर होगी एसा मैं बोल सकता हूँ कि यह अगर center of capacitor है तो हमारे dielectric जहां से start हुआ exactly उतना ही बहार जाता है फिर इस तरह से अंदर आता है और इस तरह से उसका oscillation होता रहता है तो बस basically यहां से आप ऐसा सोच लो यह आपका starting point है यह हो गया center of capacitor कब इसके उपर four zero होगा ऐसा हम देख सकते है ठीक है ना A by 4 अंदर इसको भेजा गया है इसका जो center एकडम capacitor के center के साथ coincide करेगा जब हमारे dielectric slab का center capacitor के center के साथ coincide करेगा यह जब ऐसी situation होगी तब हम कह सकते हैं कि उसके उपर net force क्या होगा उससे पहली वाली situation में उसके उपर force अंदर की तरफ था उससे बाद वाली situation में force इस तरफ होगा ठीक है ना पीछे की तरफ तो हमें बस यही निकालना है कि इस point से center तक जाने में कितना time लगएगा क्यूंकि जितना time इस point से center तक जाने में लगेगा, उतना ही time center से इधर बाहर जाने में लगने वाला है, similarly बाहर से फिर center तक आने में इतना ही time लगेगा और फिर center से यहां आने में उतना ही time लगने वाला है समझारी वाद, तो अगर हमें यह time मिल जाए, तो यह time अगर t है यानि कि starting point से exactly center of capacitor तक पहुचने का time अगर T है तो उसी को चार गुना करने से आपको time period मिल जाएगा क्योंकि यहां से center तक का T, फिर एगदम बहार तक का T, फिर वापस center तक का T और फिर finally इसी position तक आने का T तो यह एक oscillation complete हो गया तो basically आप क्या करोगे center of slab को center of capacitor से coincide होने में कितना time लगने वाला है वो calculate कर लोगे अच्छा हमें पता है capacitor के उपर force कितना लग रहा है force की value जो है वो हो जाएगी epsilon naught A into k-1 into v square by 2 D, यहां पर D की value भी A दी गई है put कर देते हैं, f बराबर epsilon naught A k हमें 2 दिया गया है, 2-1 v square by 2 into A, ठीके न, यह हो गया force तो आप acceleration भी निकाल सकते हो, slab का acceleration आजाएगा, वो होगा force by mass यानि कि epsilon naught v square by 2 M ठीके न, यह हमारे पास क्या आगया, acceleration आगया अब acceleration आगया, अब acceleration आगया तो बस displacement आपको कितना करना है, यह आप देख सकते हो यहां से आपको बताया गया है कि separation कितना होगा यह point से center की दूरी कितनी होगी A by 4 है कि नहीं तो इसे A by 4 और यह हमारा center of mass है, slab का center of mass edge से कितना पीछे होगा A by 2, क्योंकि यह cube है A side का तो A by 2 plus A by 4, center of mass को कितना चलना है, 3A by 4 तो displacement center of mass का जो होना चाहिए, slab का वो होना चाहिए, 3A by 4 तो बस अब मैं simply formula लगा दूंगा, s is equal to half a t square और वहां से हम t calculate कर लेंगे यह आगया, 3A by 4 यह जाना चाहिए, half acceleration epsilon not v square by 2m into t square, यहां से हमें t मिल गया, t की value कितनी आ गई, t की value आ जाएगी under root of 3 am by epsilon not v square अब आपको time मिल चुका है, तो total time period जो होगा, वो इसी का 4 गुना होगा तो इसा आप simply क्या लिख सकते हो, 4t, यही 4 under root 3 am by epsilon not v square बताओ doubt है किसी को time period का question आए, आप क्या करोगे, सिर्फ उसके starting point से, exactly center coincide तक होने तक का time period calculate कर लोगे, और उसे क्या कर दोगे, 4 times ऐसा कर देने से, अचरा आ जाएगा आगे बढ़ जाते हैं अब यह question है, इसमें बोल गया, find the heat generated if the plates of a capacitor are connected to each other अब अगर इसे हम connect कर देते हैं, conducting wire से, तो heat generated आपको बतानी है तो काफी simple सा ही question था, जो भी energy capacitor में store की गई होगी, वो अब store नहीं बचने वाली है, क्योंकि capacitor अब energy store करी नहीं सकता है कोई भी charge यहां के accumulate हो नहीं पाएगा, अगर charge plates पर accumulate नहीं होगा, तो potential difference नहीं आएगा, तो electric field generate नहीं होगी, और electric field नहीं होगी, तो फिर energy भी नहीं होगी तो जितनी energy पहले stored थी, वही किस में convert होगी होगी, heat में, तो heat को simply आप half cv square लिख सकते हों, यहीं हाफ epsilon not a by d into v0 square, तो simple सा question था, तो capacitor को अगर हम उसके दोने terminals को connect कर दें, plates को connect कर दें एक गूसरे से, तो क्या हो जाता है, वो discharge हो जाता है एक तरह से, तो आपने सारी energy को किस में convert कर दिया, heat में convert कर दिया, तो यह हो गया, force on dielectric slab, तो एक आखरी topic बचाए capacitor का, जो कि आप पहले भी पढ़ चुके हो, तो एक बार फिर से पढ़ रहे हैं, जो है, dielectric strength and breakdown voltage, ठीक ना, break down voltage, यह हम पहले भी देख चुके हैं, तो एक बार फिर से देख लेते हैं, dielectric strength किसे बोला जाता है, अब कोई भी dielectric slab अगर आपके पास है, तो हम जानते हैं, उसके अंदर क्या होता है, धेर सारे dipoles होते हैं, जो कि randomly उसके अंदर exist करते हैं, इस तरह से, ठीक है, लेकिन जैसे partial polarity भी develop होती है, उससे मा मतलब नहीं है, अगर किसी भी एक dipoles को आप देखो, तो इस पर net force तो कितना होता है, zero होता है, इस external electric field के वज़े से हम कह सकते हो, इस पर net force तो zero होता है, क्योंकि उसके negative part पर force इस तरफ लग रहा होता है, F, Q into E, और उतना ही force, right side में भी लग कितना F, Q into E, तो net force तो इसकी उपर क्या है, zero है, लेकिन tension in dipole अगर बोला जाए, तो वो zero नहीं है, आप ऐसा सोच के देखो, कि दोनों तरफ से अगर कोई आपको खीचेगा, तो तनाव तो पैदा हो रहा होगा, अब जैसे जैसे आप electric field की value बढ़ाओगे, और क्योंकि force की value Q into E है, तो जैसे जैसे electric field को आप बढ़ाओगे, वैसे वैसे force जो लग रहा है, वो भी बढ़ने लगेगा, अब हर material की एक maximum capacity होती है, कि वो इतना maximum stress bear कर सकता है, ऐसा मैं कह सकता हूँ, क्योंकि इसके इनदा stress भी develop हो रहा होगा, अगर आप हद से जादा force जोने तरफ लग dielectric, so that it does not break, उसे हम कह देते हैं, उसकी dielectric strength, तो किसी भी dielectric slab की, dielectric strength क्या हो जाती है, जो maximum electric field आप उसके across लगा सकते है, ठीक है ना, तो हम simply कह देएंगे, Emax possible without breaking dielectric, breakdown, is dielectric strength, ठीक है ना, dielectric strength उसे मैं कह देता हूँ, obviously यह property किसकी होती है, material की, property of material, किसी के dipoles जादा strong होते हैं, ठीक है ना, तो उसमें आप जादा field लगा सकते हो, किसी के dipoles कम strong होते हो, तो उसमें आप कम field ही लगा सकते हो, तो यह होगी simple सी बात, dielectric strength, अगली चीज़, हमने इस पर यह भी देख ली थी, breakdown voltage, breakdown voltage किसे बोला जाता है, तो breakdown voltage हो जाता है, the maximum voltage that can be applied across the slab, without causing dielectric breakdown, यानि कि आप dielectric slab को तोड़े बिना, maximum potential difference कितना लगा सकते हो, उसके across, अब मान लो कि हमने capacitor में एक dielectric slab को रखा है, यह हमारी slab रखी हुई है, और यह width है मान लो D, तो आपने अगर voltage लगा है V, तो हम एक चीज़ जानते हैं, यहाँ पर जो electric field established होगी E, उसकी value क्या हो जाएगी? वो हो जाएगी V by D, हमें पता है, potential difference होता है, electric field into distance, अब किसी भी capacitor के अंदर जो dielectric slab आप रखोगे, उसकी एक maximum electric field होगी, जो कि वो bear कर सकता होगा, जिसे हम उसकी dielectric strength बोल सकते हैं, तो मान लो कि यह maximum bear कर सकता है Emax, तो इस Emax के corresponding, आप maximum external electric field भी कितनी लगा सकते हो बाहर Emax, तो कितना voltage इस capacitor के across लगाया जाए, ताकि उसकी plates के बीच में electric field कितना हो जाए Emax हो जाए, उसे बोल देंगे इस dielectric slab का breakdown voltage या इस capacitor का breakdown voltage, आप ऐसा सोचो क्यूंकि slab आपने capacitor के plates के बीच में रखी है, अगर capacitor के अंदर जो dielectric है, उसका breakdown हो गया, तो charges flow करके plates में आने लग जाएंगे, तो एक तरह से capacitor का breakdown हो जाएगा, तो यहाँ पर हम सिर्फ यह term यूज कर लेते हैं कि breakdown voltage जो होगा, इस capacitor का, दरसल है किसका ही है, यह breakdown voltage दरसल है हमारी slab का, पर इसे हम कह देंगे breakdown voltage of capacitor क्यूंकि potential difference आप capacitor के across लगा रहे हो, तो breakdown voltage का formula आजाता है हमार पास, dielectric strength और into D, basically यही, V बरावर E into D, E जना पर क्या है, dielectric strength और into D, तो dielectric strength सिर्फ और सिर्फ किस पर depend करती है, nature of material पर, जबकि breakdown voltage यह depend कर जाता है, nature of material, और साथी साथ, dimension पर भी आपको दिख रहे है, ठीक है न, तो यह nature of material and dimension पर depend कर रहा होता है, तो यह याद रखना है कि किसी भी capacitor का breakdown voltage क्या हो जाएगा, जो maximum potential drop आप उसके across लगा सकते हो, बिना उसके अंदर जो dielectric है, उसका breakdown किये, समझ है? यह यहाँ पर लिखा हुगा है, इस पर सिंपल सा question है, जैसे, try करो जड़ा, try करो कि solution भी लिखकर, मैं समझा देता हूँ, if the breakdown voltage of the capacitor is 10V, और capacitance दिया गया है, 2μF, तो maximum charge उसक्यूपर आप कितना रख सकते होगे, बहुत ही फाल तो साथ, कि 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 हम maximum charge कितना रख सकते होगे, q बराबर c into v होता है, तो यह हो जाएगा c into v max, जो maximum potential आप उसके cross लगा सकते हो, तो capacitance हमें बता है, 2μF और उसका breakdown voltage ही हमें बताएगा है, कितना है, 10V, तो चार्ज आगया आपका 20μC, तो अगर आपको किसी capacitor का breakdown voltage बता है, तो आप क्या बता सकते हो, उसके maximum charge कितना हम स्टोर कर सकते हैं, बिना उसके अंदर dielectric का breakdown किये, अब question कर लो, तुम लो, आपको होता नहीं, find the maximum voltage that can be applied across the battery, across the, sorry, यहाँ पर battery नहीं होगा, across the series जो यहाँ पर दी गई है, capacitors की, ताकि breakdown ना हो, ठीक है, तो जैसे कि यह setup दिया गया है, यहाँ पर 2 capacitors हैं, एक 2μF का, एक 4μF का, दोनों का individual breakdown voltage बताएगा है, तो आप से पूछा जा रहा है, कि A और B के across, कितनी maximum volt की battery आप लगा सकते हो, ताकि ना तो A brake हो, और नहीं B brake, ट्रा गरो सभी लो, करके बता देता हूँ, अगर नहीं आता है तो, ठीक है, आप ऐसा सोचो, कि आपको इस capacitor का capacitance पता है, उसका breakdown voltage पता है, तो आपको इसकी उपर maximum charge जो आ सकता है, वो पता है, क्यों बराबर होता है, C into Vmax, तो 2 into 10, यानि कि 20 microcolum, similarly, आपको इसकी उपर maximum charge कितना आ सकता है, वो भी पता है, इसकी उपर maximum charge जो हम ला सकते हो, कितना ला सकते हो, वो ला सकते हो, 4 into 5, यानि कि 20 microcolum, तो ये capacitor maximum charge सह सकता है 20 microcolum, ये capacitor maximum charge सह सकता है 20 microcolum, और क्योंकि ये दोनों capacitor series में हैं, तो आप battery अगर इनके across लगाओगे भी, तो इन पर same charge ही जाने वाला है, समझा रहा है, अगर मैं battery लगा भी देता हूं, तो इन पर जो charge flow करेगा, वो तो same ही flow करेगा, ऐसा सोचो, ये maximums है सकता है 20, ये maximums है सकता है 20, तो यहां से flow भी कितना करा देना चाहिए, आपको 20, यानि पूरी branch के अंदर maximum charge जो हम flow करा सकते हैं, वो है 20 µC, अब क्योंकि हमें ये मिल गया है, तो हम जानते हैं कि जो पूरी branch के अंदर charge flow कर रहा है, Qmax, वो होना चाहिए, C equivalent into V, तो क्यों ना मैं C equivalent निकालनो, C equivalent दो और 4 का series के अंदर हो जाएगा, 2 into 4 upon 2 plus 4, यानि कि 4 by 3 µF, ठीक न, ये हमें मिल गया है C equivalent, तो आप निकाल सकते हो, Qmax, sorry, Qmax तो हमें दिया हुआ है, तो आप निकाल सकते हो, maximum potential drop कि इतना लगा सकते हैं, formula लगा देते हैं, Qmax, बराबर C equivalent into V, Qmax हमें मिल गया है 20 µC, C equivalent मिल गया है 4 by 3 µF, ठीक न, into V, यहां से V की value हमें मिल जाएगी कितनी, 15 V, तो क्या तरीका हो गया, simply, आप यह निकालो कि पहला capacitor maximum कितना charge bear कर सकता है, फिर आप निकालो दूसरा capacitor maximum कितना charge bear कर सकता है, और जो charge कम हो, उसे branch के अंदर flow करा दो, क्यूंकि जो जादा सह सकता होगा, वो कम तो सही लेगा, लेकिन जो कम सह सकता है charge, वो जादा charge bear नहीं कर पाएगा, तो छोटे वाले charge को हम flow करा देते हैं, और formula यूज़ कर लेते हैं, Qmax बराबर C equivalent into V, I hope समझाया होगा, second try कर लो सभी लोग, इस बर 3 capacitors है, 2, 4 और 6, उनके breakdown voltage भी दिये हुए, क्या आएगा पूरे setup का equivalent breakdown voltage, यहाँ पर 10V, 4V, 3V, 2μF, 4μF, 6μF, जो setup का breakdown voltage आएगा, वो किसी individual breakdown voltage से जादा हो सकता है, logical है, क्योंकि जो भी आप लगाओगे, वो पूरा का पूरा थोड़ ना किसी एक को मिलने वाला है, उसका कुछ हिस्सा कि इसको मिलने वाला है, तो इसका 10V इसे मिला होगा और 5V इसे मिला होगा, ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है, हम जो भी चार्ज भेजेंगे उसके साब से, जो भी आप वोल्टेज लगाओगे, वो डिस्ट्रिबूट इस तरह से होगा कि दोनों का ब्रेकडाउन ना हो, तो उससे जादा भी हो सकता है, तो अब बताओ क्योंकि यह सीरीज में, तो प्रांच में तो एक ही चार्ज फ्लो कर सकता है, कितना फ्लो कराना चाहिए, ताकि कोई भी ना ब्रेकडाउन हो, किसी भी कैपेस्टर का ब्रेकडाउन ना हो, तो आप सोचके देखो, अगर आपने 20 फ्लो करा दिया है, तो यह दोनों मर जाएंगे, ठीक है न, 18 फ्लो करा दिया है, तो यह खता हो जाएगा, इसलिए कितना फ्लो कराना चाहिए, जो मिनिममम चार्ज हो, यह इस ब्रांच में फ्लो करेगा 16 माइक्रो कॉलम चार्ज, यह जो नेट फ्लो करना चाहिए आपका, जैसे हम यूज करते हैं, सीकुलेंट इन्टू V फॉर्मले में, वह आपका मिल गया 16 माइक्रो कॉलम, अब आपने काल ल सीकुलेंट आपको यहां से मिल जाएगा 12 by 11 माइक्रो फैरेट, फोट कर देता हूं मैं, 12 by 11 माइक्रो फैरेट, इन्टू V, और यहां से हमें V की वैल्यू मिल जाएगी कितनी, 44 by 3 वोल्ट, तो आप कितना लगा सकते हो, 44 by 3 वोल्ट का वोल्टेज, इस सीरीज सेट अप के अक्रॉस लगा सकते हो, ताकि कोई भी डायलेक्रिक ब्रेक ना हो, ठीक है ना, समझ आ रहा होगा, और अभी भी अगर किसी को डाउट है, किसी का गलत हुआ है, कुछ लोगों का तो हुआ था, तो वो यह वाला ट्राइ कर सकते हैं, थर्ड, इसमें 4 कैपेस्टर ले लिए ह बताओ जल्दी से क्या answer आएगा, सही आ रहा है, सेम आ रहा है, 125 by 6 आ रहा है, इस पर देख लेते हैं, maximum charge कितना जा सकता है, वो आगे है 20 microcolum, इस पर कितना जा सकता है, 32 microcolum, इस पर maximum charge जो हम बेज सकते हैं, वो है, 36 microcolum, और इस पर maximum charge आ गया है, 32 microcolum, तो obviously अगर सब को safe र तो आपको जो Q net, बरावर C equivalent into V formula है, उसमें Q net तो हमें मिल गए 20 microcolum, C equivalent हम निकाल लेते हैं, तो 1 by C equivalent हो जाएगा, 1 by 2, plus 1 by 4, plus 1 by 6, plus 1 by 8, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा, 12 plus 6, 4, plus 3, ठीक है, तो C equivalent आपको मिल गए कितना, 24 by, 25 microfarad, इसे यहाँ पर रख देते हैं, बस, 24 by 25, microfarad into V, यहाँ से भी हमें मिल जाएगा, यह देख लो, 125 by 6 volt, तो इस पूरी ब्रांच को, safely operate करने के लिए, maximum potential difference कितमे लगा सकते हो, 125 by 6 volt लगा सकते हो, सबको समझा है, सीरीज वाले question में कैसे निकालेंगे breakdown voltage, अब देख लेतें कि अगर parallel में हमें दिया हुआ है, जैसे कि मैं बोलूं कि यह 3 branches हमें दी गई है, individual breakdown voltage बताएगा हर एक capacitor का, अब इस setup के across maximum कितना voltage लगाए जाए, ताकि कोई भी capacitor break ना हो, ठीक है ना, तो simple सी बात है, आप क्या करोगे, ऐसा सोच लोगे कि जो सबसे उपर वाली branch है, पहले हम उसका breakdown voltage निकाल ले, फिर जो उसकी नीचे वाली branch है, आप उसका breakdown voltage निकाल लो, और जो तीसरी वाली branch है, उसका भी breakdown voltage निकाल लो, माल लेते हैं कि इस branch का breakdown voltage आया है, V1, इसका आया है V2, और इसका आया है V3, तो obviously अगर आप जो भी battery लगाओगे, इस setup के across, हर एक branch के across, वही voltage आने वाला है, अगर मैं VV की battery लगाओँगा AB के across, इसके across भी क्या आजाएगा VV, इसके across भी आएगा VV, इसके across भी आएगा VV, इसके across भी आएगा VV, अब क्यूंकि हमें पता है कि इसके across maximum V1 आ सकता है, इसके across maximum V2, और इसके across maximum V3, तो हमें कौन सी बैटरी लगा देनी चाहिए जो सबसे छोटा वाला वोल्टेज हो क्योंकि अगर आप सबसे छोटा वाला लगा दोगे जैसे मैं बोलू V1 सबसे छोटा है और मैंने V1 लगा दिया तो obviously ये तो safe है और क्योंकि V2 से V1 छोटा है तो इसका बता सकते हो ताइम जादा waste नहीं हो इसलिए मैंने क्या किया है पिछले ही वाले तीन कॉइसन का data यहां पे ले लिया है सबसे पहला क्वेशन हमने किया था दो माइक्रो फैरेट चार माइक्रो फैरेट वाला ये दस वोल्ट और ये पांच वोल्ट अब निकालना सीखे हो इसलिए फाल्तू time waste नहीं कर रहे है उसके बाद ये दो चार और छे हमने लिया था जहां ये था दस वोल्ट चार वोल्ट तीन वोल्ट और फिर हमने लिया है दो चार छे और आठ जो अभी जस्ट हमने question किया उसमें 10 वोल्ट, 8 वोल्ट, 6 वोल्ट और 4 वोल्ट सबसे पहले जो question solve किया था उसमें breakdown voltage आया था हमारा कितना 15 वोल्ट उसके बाद जो question solve किया उसका कितना आया था last वाले का तो हमने पता है 125 बाद 6 वोल्ट आया है हमारे पास ठीक ना तो यह तो लगबग 20 के करीब आ रहा है और second question का कितना आ गया था second branch का अभी जस्ट हमने solve किया था 44 वोल्ट इसका आया था 44 वोल्ट इसका आया था 44 वोल्ट obviously अब कौन सा लागा देना चीए जो सबसे छोटा हो या पर आप देख सकते हो 44 वाइ 3 कितना हो जाएगा लगबग 11 के करीब नहीं 14 के करीब हो रहा है ठीक ना तो आपको कितना लगा देना चाहिए 44 वाइ 3 वोल्ट लगा देना चाहिए सबसे छोटा वाला वोल्टेज हो ठीक ना तो आप लगाओगी कितना 44 वाइ 3 वोल्ट तो यह हमारा आंसर हो गया समझा रहे है सबसे छोटा वाला जो वोल्टेज हो वही हमें पूरे सेटप के अग्रॉस लगाना पड़ेगा ताकि यह क्या रह सेके सेफ रह सके किसी कोई डाउट इस तरह से हम सीरीज में दिया गया हो अगर केपेस्टर तो उसका ब्रिक्डाउन वोल्टेज निकाल सकते हैं और पैरलल में दिये गया हो तो इंडिविजल ब्रांच के निकाल के और फिर फाइनली निकाल सकते हो पूरे सेटप इसके बास बस एक सिंपल एक लास्ट कॉश्चन दिया था जो कि अब इन सब पर बेश नहीं है ऐसी एक कॉश्चन है जो है find the speed at which a particle must be projected to exit the capacitor without striking the plates of the capacitor तो कितनी maximum speed से इस particle को throw करना चाहिए minimum कितनी speed से throw करना चाहिए ताकि ये capacitor को जब exit करें तो इस plate को जो capacitor की plates है इन्हें वो strike ना करें ट्राय करो ज़रा एक बार लास्ट कॉश्चन दिया चाप्टर तो ऐसा सोच लो ये battery लगाने की वजए से जो electric field आई होगी वो कैसे आईगी ये positive plate होगी ये negative plate होगी तो electric field कुछ इस तरह से ठीक है और आपका जो particle है उस पर charge बताएगा अगर positive है तो उस पर force लगेगा एक किस direction में electric field की direction में यानी नीचे की तरफ तो आपने इस तरह से speed दिये gravity को neglect करने अगा है तो वह उसका path जो होगा किस तरह को होगा कुछ इस तरह का होने वाला है क्योंकि वह electric field की वह से नीचे भी move करेगा तो हमें इतनी minimum speed देनी चाहिए कि जस्ट जब वह distance a cover करे ये distance a तब वह wire में कितना cover कर पाए d by 3 cover कर पाए simply सबसे पहले तो मैं निकाल लेता हूँ electric field कितनी होगी electric field आप देख सकते हो between the plates of capacitor हो जाएगी v by d क्योंकि पूरा separation क्या दिया गया है d दिया गया है तो force हो जाएगा q into e यानी कि q v by d acceleration हम देख सकते हैं y direction में जो आएगा वो आपको मिल जाएगा q v by md ठीक है ना अब जो भी speed आप x direction में दोगे वो तो y वाले acceleration से कभी change हो नहीं सकती तो मैं यह देख लेता हूँ कि इस corner से इस corner तक जाने में x में time कितना लगेगा इन x अगर में लिखूँ तो x में displacement जो हुआ है वो कितना है आपका a और उसके लिए speed कभी बदलेगी नहीं तो यह हो गया v into जो भी time लगा t ठीक है ना समझा ही वाल तो यहां से में t की value क्या मिल गई a by v समझा रहे हैं इतना time लगने वाला है अब हम लगा देते हैं y के अंदर अगर मैं y के लिखूँ तो y में displacement कितना हो जाना चाहिए वो आपको पता है d by 3 और इसी को मैं लिख सेकता हूँ half a y into t square put कर देते हैं y में जो displacement हो सकता है d by 3 बराबर half acceleration है qv by md into t square यानिकी a square by v square समझा रहे है हमें v ही निकालना था कितना minimum velocity देना चाहिए यहांसे हमें v मिल जाएगा क्या होगी v की value वो आ जाएगी 3q v into a square by 2md d square समझा है 11th में collision कब स्टार्ट करेंगे अरे अभी तो वो खत्म हुआ है basic maths लगी तो बहुत समय लगेगा और कुनाल तो में SHM में दिक्कत आ रही है बेटा हर किसी को आती है SHM chapter यह से practice करनी बढ़ती है बहुत जादा formula पहले तो by heart कर लो मोहित सर महाने उनकी बाते मत कर रहे है मोहित सर का है उनका जीवन में चलता ही रहेगा कुछ ना कुछ मैं तो छुटी मनने वालों पी वापस से अभी एक और मैं खतम हो जाएगा वापस आना पड़ेगा फिर से करने ही है कर वापस झूर वापस कर शुटी झाल झाल